दो अक्टूबर को प्रभास, सैफ अली खान और kriti sanon की फ़िल्म Adipurush का टीजर रिलीज़ हुआ था, मगर लोगों का प्यार मिलने के बजाय फ़िल्म के टीजर पर बवाल मच गया। जी हाँ दोस्तों, किरदारों के लुक से लेकर सीजीआई वीएफएक्स तक हर चीज़ को ट्रोल किया जाने लगा। मंगलवार को Adipurush के टीजर की थ्री स्क्रीनिंग रखी गई थी, जहाँ पर मूवी के डायरेक्टर Om Raut ने टीजर की ट्रोलिंग को लेकर चुप्पी तोड़ी और Adipurush का बचाव किया। Om Raut ने बताया कि Adipurush को मिले नेगेटिव रिएक्शन ने उनका दिल तोड़ा था, लेकिन वो इस रिएक्शन से सरप्राइज़ भी नहीं थे। कहीं ना कहीं उन्हें ट्रोलिंग का आभास हो चुका था। इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी रिपोर्ट में Om Raut का रिएक्शन बताते हुए लिखा कि मैं निश्चित रूप से निराश था, लेकिन हैरान नहीं था, क्योंकि ये फ़िल्म एक बड़े माध्यम यानी बड़े पर्दे के लिए बनाई गई है। आप इसे कुछ हद तक कम कर सकते हैं, लेकिन इसे मोबाइल फ़ोन तक नहीं लेकर आ सकते। ये ऐसा माहौल है जिसे मैं काबू में नहीं कर सकता। मैं इसे कभी भी यूट्यूब पर नहीं डालता, लेकिन ये समय की ज़रूरत या कहे मांग थी जो हमें ऐसा करना पड़ा। हमें Adipurush का टीज़र यूट्यूब पर डालना पड़ा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे देख सकें। उनका कहना है कि मेरे पार्टनर और स्टूडियो टी सीरीज़ दुनिया का सबसे बड़ा यूट्यूब चैनल है। इस मूवी को ऐसे ऑडियंस की ज़रूरत है जो सिनेमा घरों में कम आती हैं, खास तौर पर सीनियर सिटीजन्स जो थिएटर्स का रुख कम करते हैं, वो लोग जो रिमोट लोकेशन में रहते हैं जिसकी थिएटर्स तक पहुंच नहीं है, हमें वे लोग चाहिए। हम चाहते हैं वो सिनेमा घरों में आए और हमारी फिल्म देखें, क्योंकि ये रामायण है। हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाना है, उन्हें एक्साइट करना है। इसलिए जैसा कि मैंने कहा, टीज़र को लेकर लोगों का रिएक्शन देखकर मैं सरप्राइज़ नहीं था, क्योंकि ये मूवी स्मॉलर स्क्रीन के लिए नहीं बनी है, ये बड़ी स्क्रीन के लिए बनी है और मैं इसे छोटी स्क्रीन पर नहीं ला सकता। तो दोस्तों, फिल्म के डायरेक्टर ने अपना पक्ष सामने रख दिया है। देखना होगा ट्रॉल्स इससे कितना सहमत होते हैं। Adipurush सिनेमाघरों में 12 जनवरी 2023 को रिलीज होगी। भूषण कुमार और कृष्णा कुमार इसके प्रोड्यूसर में से एक हैं। हम आपको बता दें कि Adipurush एक माइथोलॉजिकल ड्रामा है जिसमें प्रभास राम, kriti sanon सीता, सनी सिंह लक्ष्मण और सैफ अली खान रावण के रोल अदा कर रहे हैं। ये पैन इंडिया मूवी है जो कई भाषाओं में रिलीज की जाएगी। Adipurush 2D, IMAX 3D और 3D में रिलीज होगी। तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी हाल ही में हो रहे ट्रॉल्स हमारी आने वाली मूवी Adipurush पर। अब आप लोग भी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आप लोगों को इसका टीजर या इसके वीएफएक्स पर्सनली कैसे लगे। अगर आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।